ऑलराइट, तो well guys finally finally G T A five Lite का इंट्रो मिशंस आपको देखने को मिल जाता है, जो कि मिशन नंबर टू का क्रेडिट जाता है levitation four D को, क्योंकि भाई काफ़ी हार्ड वर्क कर रहे हैं हम लो एंड पीसी गेमर्स के लिए। तो प्लीज़ यार उनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप पूरा गेम प्ले वहां पर एंजॉय। जो फर्स्ट ग्राफिक मोड निकल के आता है नेटिव प्रीसेट, तो उसमें ये टेस्ट किया गया है। एंड किस सिस्टम रिक्वायरमेंट में टेस्ट किया गया, रैम की बात करें तो चार जी बी है। यहाँ पर आपको सी पी यू की बात करें तो भैया Intel i three six six hundred six U dual core में इन्होंने टेस्ट किया है। और graphics and G P U की बात करें तो Intel H D five twenty में इन्होंने इस गेम को टेस्ट किया है। एंड एज यूजुअली आप स्क्रीन पे जैसे कि देख सकते हैं, यहाँ पर एक हैंड साइड मेरा G T A five Lite है एंड अनदर हैंड साइड आपको यहाँ पर जी टी ए फाइव का जो ओरिजिनल गेम प्ले होता है वो देखने को मिल जाता है। एज कंपेयर करें तो भैया कोई डिफरेंस यहाँ पर आप आता है, उल्टा मैं कहूँगा कि यहाँ पर आपको टेक्सचर क्वालिटी और इनहेंस मिलता है। इमेजिन कर सकते हो भैया अभी ये इतना अच्छा, अच्छा गेम प्ले अपने को देखने को मिल रहा है, जब ये पूरे प्रीसेट में जब जब इनका और भी जब गेम प्ले आएगा अदर ग्राफिक मोड में तो भैया वो लोग कितना मजा आने वाला, मतलब क्या ग्राफिक्स रहेगा भैया खेलने के लिए। अपन टेक्सचर क्वालिटी की बात करें तो कोई डिफरेंशिएट नहीं, उल्टा मेरे को G T A five Lite में टेक्सचर क्वालिटी काफी इनहेंस देखने को मिलता है। आपने काफी सारे ऐसे graphics mod में देखे होंगे जहां पर आपको पॉपुलेशन डेंसिटी को कम कर दिया जाता है, बट यहाँ पर हम मेरे को तो ऐसा कोई भी पॉल्यूशन डेंसिटी को यहाँ पर लो देखने को नहीं मिलता है। एज यूजुअली जैसे आपको ओरिजिनल में देखने को मिलता है, ओरिजिनल जी टी ए फाइव में देखने को मिलता है, same as G T A five Lite में भी आपको देखने को मिल जाता है। शेडो क्वालिटी आप जैसे कि देख सकते हैं भाई ओपी है, G T A five Lite का ओपी शेडो क्वालिटी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। और सबसे अच्छी सबसे बड़ी बात कि भाई ये चार जी बी रैम पे चल रहा है और Intel H D graphic card पे चल रहा है, तो भाई और क्या चाहिए। क्वालिटी का यहाँ पर जो आपको टेक्सचर देखने को मिलता है G T A five Lite में, वो काफ़ी यहाँ पर आपको ऑप्टिमाइज देखने को मिलता है as compare to G T A five original. Hope दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो एंड अपने प्यारे रसगुल्ले दोस्तों से जरूर शेयर करना कि बताओ उन्हें कि देखो यार G T A five Lite एक ओपी गेम आने वाला है हमारे लो एंड पीसी लैपटॉप के लिए। तब तक के लिए मैं मिलता हूँ एक और वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना और अपने परिवार के ख्याल रखना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।